इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी एंड्रॉयड की स्मार्ट टीवी, किसी भी एंड्रॉयड की स्मार्ट टीवी में सेटअप बॉक्स कैसे कनेक्ट करें। बहुत से लोगों का सेटअप बॉक्स कनेक्ट करने के बाद भी यहाँ पर कुछ टीवी या चैनल्स शो नहीं होते हैं, तो उन्हें करना क्या है, उन्हें देखिए सबसे पहले यहाँ पर टीवी की सेटिंग्स में आना है और इसके बाद डिवाइस प्रेफरेंसेस में आना है और यहाँ पर आप देख पाएंगे इनपुट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। तो बहुत सी टीवी में यहाँ पर कंपोजिट का ऑप्शन होता है और बहुत सी टीवी में यहाँ पर आ, कुछ और लिखा होता है, एवी एवी का ऑप्शन होता है। तो आपको यहाँ पर भी कंपोजिट सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, अगर एवी होगा तो एवी सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आप बैक आ जाएं और आपको इनपुट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए मेरा सेटअप बॉक्स अभी कनेक्ट नहीं है, मैंने उसे बंद रखा है। अगर मैं अपने सेटअप बॉक्स को ऑन करूंगा तो जैसे ये हाईलाइट है यहाँ पर ये ये कंपोजिट भी हाईलाइट हो जाएगा, क्योंकि देखिए कंपोजिट आप देख रहे होंगे तीन वायर वाला है, मैंने एचडीएमआई से कनेक्ट नहीं किया हूँ। अगर यहाँ पर आपको तीन वायर वाला जो थ्री पिन वाला आइकॉन होता है वो यहाँ पर शो हो रहा है, तो इसका मतलब आपका ये सेटअप बॉक्स थ्री पिन वाला ही है और उससे ही कनेक्ट करना है आपको। सिर्फ इस पर आप क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक आपको यहाँ पर सेटअप बॉक्स के पेज पर लेके चले जाएगा। ठीक है, यहाँ से आप इसे ऑन कर सकते हैं। देखिए मेरा सेटअप बॉक्स कनेक्ट नहीं है तो नो सिग्नल लिख कर आ रहा है।